नमस्ते दोस्तों, welcome back to the channel. तो हमारे घर में बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो वेस्ट रखी रहती है, जैसे प्लास्टिक के बॉक्स हो गए या फिर इस टाइप के टिन के कंटेनर है, प्लास्टिक की या कांच की बॉटल्स है, शॉपिंग बैग्स है। तो इन सब चीज़ों को आप Reuse करके कुछ यूज़फुल आइटम बना सकते हैं जो देखने में भी अच्छे लगे और हमारे घर के लिए कुछ यूज़फुल भी बन जाए। तो देखिए, मैंने भी इस टाइप का एक टिन का बॉक्स लिया है और सबसे पहले इसके किनारों को मैंने फोल्ड कर दिया है, तो जो हमारे हाथों में जो है अब ये लगेगा नहीं। और इस टाइप के टिन बॉक्स के मैं आपको पहले भी बहुत सारे आइडिया दे चुकी हूँ, तो आप चाहे तो वो वीडियो भी चेक कर सकते हैं। तो सिंपल सा देखिए मैंने क्या किया है, ये बॉक्स लिया और इसके किनारों को सबसे पहले फोल्ड कर दिया है प्लायर की हेल्प से, ताकि हमारे हाथ में कोई भी चोट ना लगे, क्योंकि जो इसके किनारे होते हैं वो बहुत शार्प होते हैं। तो सबसे पहले वो काम कर लिया। उसके बाद मैंने लिया है कि ये वॉलपेपर बहुत अच्छा है, इसका जो प्रिंट है, और इसको मैं ये सेल्फ एडेसिव है तो इसमें कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, बस नीचे से इसका एक पेपर होता है वो हटा दिया और इसको देखिए स्टिक कर दिया। बस स्टिक करते समय इस बात का ध्यान रखा कि इसमें कोई भी बबल्स वगैरह ना आए, सिंपल सफाई से ये हो जाए। और अब देखिए आप चाहे तो इसको इस तरीके से भी यूज़ करते हैं, सिंपल सा बिल्कुल दो मिनट में बन करके तैयार हो जाएगा। और चाहे तो आप, मैं जैसे आगे यूज़ करूँगी, आप इस तरीके से भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसको आप एज ए organisers, स्टेशनरी का सामान रख सकते हैं, कुछ भी। और अब देखिए मैंने एक ही छोटी सी मेरे पास लकड़ी रखी थी, तो इसके मैं तीन पार्ट कट कर रही हूँ। तो मैंने निशान लगा लिए हैं, तो जितनी लंबाई का आपको कट करना है उतना लंबा आप कट कर लीजिए। तो हमने जो ये बनाया है इसके मैं एक्चुअली इसके लेग्स लगाऊंगी, तो उसके लिए देखिए मैंने ये लकड़ी ली है। और ये जो आरी होती है ना हमारे घर में, सिंपल उससे आराम से कट जाएगा। तो पतली लकड़ी थी तो ज़्यादा टाइम भी नहीं लगा और ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगी, फटाफट से हो गया। अब मैं कर ले रही हूँ फेविबॉन्ड और इसकी मदद से मैं इसको स्टिक कर दूँगी। तो अगर आपके पास ग्लूगन नहीं है तो आप इस टाइप से फेविबॉन्ड का भी यूज़ कर सकते हैं, ये भी बहुत अच्छा, अच्छे से काम करती है। मतलब कि जैसे कईयों के पास नहीं होती ना ग्लूगन, तो इस तरीके से फेविबॉन्ड भी सेम वही काम करती है, बस इसको थोड़ा ये सूखने में टाइम लगता है। तो देखिए मैंने इसके लेग्स लगा दिए हैं और अब मैं ले रही हूँ ये वार्निश है, वुडन वार्निश मेरे पास रखी है। तो ये जो है देखिए सूख भी गई है थोड़ी सी, कोई बात नहीं, लेकिन तो इस पर मैं अब ये जो हमने लकड़ी लगाई है ना, तो इस पर मैं ये वार्निश अप्लाई कर दूँगी। तो इससे जो है हमारी ये जो वुडन स्टिक्स है देखिए इसमें खूबसूरती भी आ गई, देखिए चमक आपको दिख रही है। और ये जो हमारी वुडन है, लकड़ी है, ये भी मजबूत हो जाती है, मतलब थोड़ा बहुत अगर ये गीले में भी चली जाए तो इस पे नुकसान नहीं होता है।
तो देखिए आपको मैं दिखा रही हूँ, जिसमें वार्निश किया है उसमें कितनी शाइन आ गई है और दूसरी देखिए सिंपल है। तो इसी तरीके से मैं इसके तीनों लेग्स पर वार्निश अप्लाई कर देती हूँ और उसके बाद इसको हम सूखने के लिए रख देंगे, क्योंकि इसको सूखने में थोड़ा टाइम लगेगा बारह से चौदह घंटा। तो मैं रात में ये काम कर रही हूँ तो रात में अब इसको करके सूखने के लिए रख दूँगी। और पूरा अंदर बाहर से देखिए अच्छे से मैंने इस पर वार्निश अप्लाई कर दी है और इसको सूखने के लिए रख दिया तब तक अगला DIY देखते हैं। तो फ्रेंड्स, इसके लिए देखिए हमारे घर में ये शॉपिंग बैग्स तो आते ही रहते हैं, हम कुछ भी खरीद कर लाते हैं तो इस टाइप के बैग्स आ जाते हैं। तो ये मैंने एक बैग लिया है और इसकी कंडीशन थोड़ा सही थी और इसका जो कलर था वो भी मुझे अच्छा लग रहा था। तो देखिए इसको सिंपल मैंने फोल्ड कर दिया है जो इसके हैंडल थे, उसके बाद एक बार और फोल्ड कर दिया है। तो अगर आपको थोड़ा लंबा बनाना है तो आप सिर्फ इसके हैंडल फोल्ड करके एक बार फोल्ड कर दीजिए, और अगर थोड़ा छोटा बनाना है इस टाइप से तो दो बार फोल्ड कर लीजिए। देखिए इस तरीके से सिंपल सा DIY है बिल्कुल। और अब देखिए मैंने ये कुछ इयरिंग्स रखे हैं मेरे पास पुराने, जिनके जैसे कुछ होते हैं ना स्टोन्स वगैरह निकल जाए तो हम पहनते नहीं है, रखे रहते हैं इस तरीके से। तो आप कोई भी किसी तरीके का जैसे कि झुमकी वाला भी ले सकते हैं, सिंपल स्टड्स इस टाइप के ये ले सकते हैं। ये मैंने लिए हैं ब्लैक कलर के, तो ये पिंक के ऊपर जो ब्लैक अच्छे से जाएगा, दूर से ही दिख रहा था तो मैंने ये इसका चूज़ किया है। और अब सिंपल देखिए हम इसके अंदर इसको लगा देंगे। फ्रेंड्स देखिए अब ये हमारी एक बास्केट बन गई है। तो आप चाहे तो इसमें कपड़े वगैरह भी रख सकते हैं या कुछ और सामान। और मैं देखिए इसमें ये प्लांटर रख रही हूँ, तो ये बिल्कुल सिंपल सा प्लांटर था, तो ये देखने में ऐसे अच्छा नहीं लगता था। जब भी मैं इसको इंडोर अपने इधर टीवी यूनिट पर रखती थी तो ये कुछ सिंपल सा लगता था। तो इसको थोड़ा सा यूनिक डिजाइन दिया है और देखिए कितना आसानी से ये बन गया। और देखिए पिंक कलर का मैंने इसलिए चूज किया क्योंकि मेरे घर का थोड़ा फर्नीचर है वो भी पिंक कलर का है, तो ये इससे मैच हो गया, बहुत अच्छा ये मेरे को लगा। और दूसरा ये जो हमने बनाए थे देखिए ये बॉक्स भी हमारे सूख करके तैयार हो गए हैं, तो इसमें मैंने ये आर्टिफिशियल प्लांट्स रख दिए। दोनों अलग अलग थे तो बस अगर आप सेम रखेंगे तो थोड़ा और अच्छा लगेगा। मेरे पास अभी यही थे तो मैं आपको देखिए यही रख कर दिखा रही हूँ। तो कितने अच्छे से ये प्लांटर बन गए, मुझे बहुत पसंद आए। आपको कैसे लगे प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। नेक्स्ट देखिए फ्रेंड्स, हमारे घर में इस तरीके के छोटे छोटे क्यूट से ये कंटेनर आते रहते हैं। तो देखिए इस टाइप से ये पीनट्स बटर के हैं, जैसे छोटे बड़े। तो जब ये खाली होते हैं तो इनको फेंकने की बजाय मैं इनका Reuse कर लेती हूँ। और देखिए इसके लेबल वगैरह मैंने उतार दिए हैं इसके तो। और इसमें जो हमारे घर में छोटा मोटा बहुत सामान होता है, आप कुछ भी देखिए रख सकते हैं। और इसी तरीके से देखिए जैम की छोटी छोटी है आइसक्रीम के होते हैं तो आते रहते हैं। तो ये जो छोटा मोटा सामान होता है ना, जो इधर उधर <laughs> गिरता रहता है तो इस तरीके से देखिए रबर बैंड है छोटे मोटे चौक है या फिर मसाले हैं पाउच वगैरह, ये आप रख सकते हैं। और इसमें देखिए मैं ये एक श्रीखंड का डब्बा था तो इसमें मैंने अपने सभी पिस्ता शैल रखे हैं, जो मुझे क्राफ्ट में बहुत काम आते हैं। तो इसी तरीके के ये जो किचन से कंटेनर निकलते हैं, मैं इसमें अपने DIY के सामान रख कर अरेंज कर लेती हूँ। और देखिए, चाहे तो आप इनको सिंपल भी यूज़ कर सकते हैं, चाहे तो थोड़ा सा डेकोरेट करना चाहे तो देखिए एक आइसक्रीम का बॉक्स था, इस पर मैंने एक छोटा सा फैब्रिक था, सुंदर लग रहा था मुझे तो मैंने ये लगा दिया है। और इसमें फ्रेंड्स आप चाहे तो छोटे छोटे जो आर्टिफिशियल प्लांट्स आते हैं वो भी रख सकते हैं तो वो भी बहुत अच्छा लगेगा। नेक्स्ट देखिए, एक मैंने ये कोल्ड ड्रिंक की छोटी सी मेरे पास बोतल थी, ये ली है। आप चाहे तो बड़ा भी बना सकते हैं तो लेकिन मैंने मेरे पास छोटी थी तो अभी छोटा ही बना रही हूँ तो आपको आइडिया आ जाएगा मैं क्या बना रही हूँ। तो सबसे पहले इसका हमने लेबल उतार दिया क्योंकि उसका कोई काम नहीं था। और फिर लिया है मैंने एक ये थोड़ा सा कॉर्नर वाला जैसे एक मतलब कि उसके बाद तो मैं इसको सीजर से कट करूँगी, बस एक बार इससे मैंने निशान लगा दिया है। और अब आराम से ये बॉटल जो होती है बहुत पतली होती है तो सीजर से आराम से कट जाएगी। तो इसका नीचे का पार्ट है वो अब मैं सीजर से कट कर दे रही हूँ। तो ये हमने देखिए फ्रेंड्स कट कर दिया है और अब अगर ये थोड़ा सा आपका अनइवन है तो इसको अच्छे से आप इवन कर लीजिए, थोड़े से इसके किनारे अच्छे से कर लीजिए। और फिर देखिए हमने ये जो नीचे का पोर्शन है इसको कट करेंगे। तो ये जो एक्स्ट्रा है इसको मैं कट कर दूँगी तो सीजर की हेल्प से इसको मैं कट कर दे रही हूँ। हमें चाहिए नीचे का पोर्शन और ये जो बीच वाला पोर्शन है इसे आप उठाकर रख सकते हैं। As a curtain tie holder भी इससे बन जाता है। तो मैं कभी नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ शेयर करूँगी। तो अभी तो हमें इसका काम नहीं है तो इसको साइड में रख दिया। अब ये जो नीचे वाला पोर्शन हमने कट किया है इसके सेंटर में करना है हमें होल। तो होल करने के लिए देखिए मैं अपने नाइफ़ को गर्म कर लेती हूँ। तो ये एक ये नाइफ़ है। तो देखिए ये गर्म करने के लिए ही एक्चुअली रख रखा है, इसलिए इसकी शक्ल ऐसी है, इसकी शक्ल पर मत जाइए। तो इसको बस मैं इसी काम के लिए यूज़ करती हूँ, कुछ भी जैसे छेद वेद करना होता है तो इसको गर्म कर लेती हूँ। और आराम से देखिए गर्म हो जाएगा तो इस तरीके से मैं इसको गोलाई में करते हुए एक होल बना दूँगी। अब फ्रेंड्स देखिए ये जो इसके ऊपर था वो भी हमने हटा दिया है, जो एक था ब्लू कलर का क्या बोलेंगे इसको और अब फिर जो हमने ये होल किया था, इसके अंदर ये जो ऊपर का पोर्शन था वो इसके अंदर डालकर और नीचे हमने कैप लगा दी है। और एक ये हमारा छोटू सा प्लांटर बन गया है, इसमें आप पानी डाल के कोई भी कटिंग वाला प्लांट्स लगा सकते हैं, चाहे तो आप इसमें सोइल डालकर कोई भी छोटा सा कटिंग लगा सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स बन गया है। तो यही था आज का वीडियो छोटा सा, आई होप आपको पसंद आया। कुछ भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा।